तो फिल्म के शरुवात में हमें फ्यूजर इन्ही आने वाला वक्त दिखाया जाता है वो भी काफी सालों आगे जहां एक कंपनी जिसका नम बेडियोसा है वो इनसानों के डियने को बदल कर सूपर सुलजर बनाती है जोकि बूती ताकतवर होती है जिन्हें म्यूटन का गया मगर वो ही सारा काम इनलीगल इन्ही गयर कानूनी तरीके से कर रहे हैं साथी सबसे चुपकर खुफ्या तरीके से तो इसलिए एक एज़न्ट यहां इनकी कंपनी में आती है जानकारी लेने के लिए जिस बारे में इस कंपनी को पता चल जाता है इसलिए वो उसे भी चलता है इसका नाम चींगे जिसके बाद इन एजेंट्स का टीम लीडर कंपनी का सारा डेटा एक चूटी सी डिवाइस में कॉपी कर दीता है जिसके बाद वो लोग वहां से जानी लगते हैं मगर तब यह चानक कुछ टेंटिकल्स नीची आकर उनकी एक आदमी पर हमला कर दीती है जिसके बाद उनके सामने एक बहुती खतरनाक मॉंस्टर आ जाता है पता चलता है कि वो टेंटिकल्स इस मॉंस्टर के ही थी वो यह नहीं कर गुसा हो जाता है और हमला करने के लिए आगई बढ़ने लगता है मगर यह लोग उलड़ा उसी रोकने के लिए गोल्या चलाने लगते हैं मगर वो तो इतना ताकतवर था इतना खुनखार था कि इनकी गोलियों का उस पर कोई असर नहीं होता और बस फिर वो मॉंस्टर उन पर हमला कर दीता है एक एक एजंट को उठा उठा कर वो मार रहा था वो बहुत सारे एजंट्स को मार देता है तब यह और चाकु से बार-बार उसके सर पर वार करती है जिससे मंस्टर को इतना गुसा आ जाता है कि वो जिंगो अपने उपर से उठा कर नीची भैंकता है और उस पर अपने टेंटिकल से हमला करने लगता है जैसे टेंटिकल उससे लिपटने लगती है तो वो अपने चाकु से इक के करकी उसके सारी टेंटिकल्स कार्ड दीती है और बस इसके बाद वो यहां से पाक जाते हैं और उस monster को उससे lab में बैंद कर दीती है अब वो लोगा की बढ़ी रही थी मगर तबी उनके सामने monster से भी बड़ी मुसीबता के खड़ी हो जाती है जो एक लिड़की थी जिसके सफेद बाल थी लेकिन वो बहुत कतरनाक और ताकतवर थी क्योंकि उसकी बिडियाने को बदल कर उसे मूटरन बनाया गया था और इसने ही उस मॉंस्टर को इन लोगों के पीछी लगाया हुआ था क्योंकि वो इतनी देर सी उन्हें कंट्रोल रूम से देख रही थी और वो इन सब की पास आकर इन्हें इपनों टाइस कर दीती है यानि उन्हें इपने वश में कर लीती है लेकिन अब क्योंके चिंग भी मूटरन थी इसलिए वो बहुत जल उसकी इपनों टाइस की असर सी बाहिरा जाती है और फिर अपने साथियों पर से भी इपनों टाइस का असर हटाती है तब होश में आते हुनकर टीम लीडर उस लड़की पर हमला कर दीता है मगर वो लटा उसे उठा कर दोर भैंग दीती है फिर वो दुबारा से उस पर टांग से हमला करती है और बार बर पटक कर इधर से उधर मारनी लगती है कुछ दिर लडाई करने की बाद उन्हीं पता चल जाता है कि हम इससे नहीं जीज सकती ये बहुत ही ताकतवर है इसलिए टेम लिडर चिंग को वो छोटी सी डिवाइस देता है और यहां से भागनी का करेता है और एक बर पिर उस लड़की से बेड़ जाता है जहां इन दोनों की काफी लटाई होती है मगर एक बर पिर वो उसे बड़ी असानी से रोकर दोर भैंग दीती है जिसके बाद अब चिंग भी उसमें अमला कर दीती है तोलों की हाथों से ही काफी दिर तक लड़ाई चिनती रहती है मगर इसमें वो लड़की चिंग पर बार ही पढ़ रही थी वो चिंग का गला पकड़कर उसे दूर पहंग दीती है जिससे वो समान पर जगर गिरती है इसके लावा भी उसे बहुत मारती है और माल माल कर उसका बुरा हाल कर दीती है वो उसकी बाल पकड़कर उसे कसीटी लगती है और उठा कर दूर पहंग दीती है मगर तभी चिंग के डिये ने अच्छानक से बदलने लगती है मगर इसके बाद क्या होता है यह हमें दिखाया नहीं जाता फूरान इबाद हम मैडियोसा कंपनी के हेड मैनेजर को देखती है वो कंपनी की आफिस में आता है जहां एजेंट्स की टीम लीडर को क्याट करकी रखा हुआ था वो टीम लीडर से पुछता है कि बताओ चिंग और वो चोटी सी डिवाइस कहा है अब चिंग उनके पास नहीं थी तो इसका मतलब यह है कि वो यहां से बाग गई थी मगर अब जब टीम लीडर उसी चिंग और उस डिवाइस की बारे में नहीं बताता तो इससे उसे काफी गुस्सा आजाता है इसलिए वो अपने रोड से टीम लीडर पर हमला कर दीता है और उससे जान सीमा डालता है इसके बाद हम चिंग को देखती है जो एक अजीब सी जगा पर एक अंजान आदमी की साथ होती है चिंग को जैसी होश आती है तो वो लड़का उसकी पास आने लगता है उसे अपने बारे में बताने के लिए मगर चिंग को इतना गुस्सा आ जाता है कि वो मुका मार कर उसे तोर फैंक दीती है और मुका देखर वहां से बाहर बाग जाती है तब वो लड़का भी उसकी पीचे पीचे जाता है पाहिराने के बाद चिंग अपने आसपास हर चीज़ को ऐसे देख रही थी और फिर तबी अचानक वहां आसपास सब कुछ रुख जाता है जो देखर वो समझ जाती है कि मेरी पास वक्त को रुखने की ताकत है जिसकी मदद से वहां पर होने वाले एक एक्सिडेंट को रुख दीती है और एक वर्गर के जान बचा लीती है मगर उसकी अपनी ताकत को इस्तमाल करने की वज़े सी कमपनी को उसकी लोकेशन पदा चल जाती है मतलब कि इस वक्त वो कहा है इसलिए अगले ही पल कमपनी के बहुत साहे लोग वहां पर आ जाते है जिनसे एक के बाद एक करके चिंग लिड़ती है और सूपर स्ट्रेंट मतलब कि वो इतनी पावर्फुल है इतनी ताकतवर है कि उसके आगे कोई नई टिक सकता तो इसलिए यहां भी वो अपने दोनों ताकतों का खोब इस्तमाल करती है वो उन पर हमला करती है गाइब हो जाती है और उसे अपनी साथ चिलने को कहता है मगर चिंग उसके साथ जाने से मना करतीती है जो सुनकर वो लड़का उसे अपनी आइड़ी दिखाता है और बताता है कि मैं एक पोलिस ओफिसर हूँ इसलिए अब तो मेरी बात नहीं डाल सकती तो यहां आपकर वो हेट मेनेजर की उन साथियों की मजाग उड़ाने लगती है कि वो तो सारे फेलियर निकले हार गए तो यह काम तुम्हारे बसका नहीं है अब से यह काम मैं करूंगी मैं ही चिंग को बकड़ूंगी कैसे भी करके जिसके बाद हम चिंग और उसके साथ उस पुलिस ओफिसर को देखती है जिनकी अब दोस्ती हो गई थी इससलिए वो चिंग को उसकी यादश्ट वाबिस दिलाने में उसकी मदद कहरा होता है वो अपनी पुलिस स्टेशन के सिस्टम से पता लगवाता है कि पिशले काफे दिनों से चिंग कहां पड़ती मतलब कि उसको मिलने से पहले जहां उन्हें पता चलता है कि वो एक विजिटर ग्रूप का हिस्सा थी जहां पर उसके साथ और वे बहुत साई रड़किया थी और यहां वो गूमने आये हुए थी मगर फिर चिंग बाद में यहां एजन्ट का काम करने लगी अब तब है चिंग को अपने जेब में वह चोटे सी डिवाइस मिलती है जोकर टेम लीडर ने उसे दी थी जिसमें उस कंपनी का साना डेटा होता है अभी वो लोग उसे चेक करने की सोची रही थी कि तब ही एक बहुत बड़ा सा पिलर उनके घर में घुस जाता है जिसके फूरने बाद उनकी कमरी का दिल्वाजा एक दमाके से तोट जाता है तब वहाँ एक लड़की आती है जोकर चिंग के उसी विजिटर ग्रूप की थी तो दुबारा से बाकर आती है और फिर से लड़ने लगती है कभी वे एक दुसरे को हाथों से बार रही थी तो कभी टांगों से वो लड़की खुद को कमजोर पढ़ता हुआ देकर यहां से बाहर चली जाती है हर फ्लोर से गुजरते हुए चिंग पत्थरों में दबती जा रही थी इसलिए सबसे नीची आके वो काफी सक्मी हो जाती है इतनी सक्मी क्यों बस मैडने ही वाली थी मगर फिर शुरवात कितना उसकर डियनी तुमारा से बदेलनी लगता है जिससे उसकी ताक्ती काफी हद तक बड़ जाती है जिससे अवव बिलकर टीक हो जाती है जैसे ही वो उड़ती है तो उसकी ताकत से वहाई काफी बड़ी वीव एक लहर सी बन जाती है अवो लड़की पत्थरों को कंट्रोल करकी अपने हाथ पे चिपका लीती है उसने एक तरह का हतियार बना लिया था जिससे वो चिंग पर हमला करती है मगर चिंग सिर्फ अपने ही ताकतवर हाथ से उस पर हमला करती है इसके बाद में चिंग उसे खोब पेटती है कि अब तो तुमने अपने सूपर सोल्जर पेजी थी तो तुम कैसे नगामियाब रही और तौर तुमने हमारे एक सूपर सोल्जर को मलवा दिया मगर क्योंकि उनकी ये सारे बाते कंपणी का मालिक सून लेता है इसलिए वो ने टोप कर कहता है कि अपनी इस लड़ाई को बन करो और कहीं सी भी कैसे भी करके वो डिवाइस टूर्ण करना हो अब हम चीन को देखती है जिसे जैसे इंजेक्शन दिया जाता है वो बिल्कुल टीक हो जाती है और अब वो अपने साथी पुलिस ओफिसर के साथ लेब में जाती है हमला करने के लिए जहां आती है उसे अपने यादे याद आनी लगती है मतलब कि उसकी यादा थोड़ी थोड़ी वापिस आ चुकी थी जिसमें वो देखती है कि सफीद बालो वाले लड़की ने मुझे पकर लिया था और मुझे पर एक्सपेरिमेंट किया था अब यहां उसे वो जगा भी यादा जाती है जहां उस पर एक्सपेरिमेंट किया गया था क्योंकि उसने काफी दीर सी उन पर नंजर रखी हुई थी जिसमें वो कहती है कि अगर उस डिवाइस को चिंग ने एक गंटी की अंदर अंदर हमें ना दिया तो हम लोग शेहर की सारे मासूम लोगों को जान सीमार डालेंगे मगर चिंग उसकी अभी भी एक नहीं सुनती और केप्टन की पास चली जाती है उसकी जाने की बाद उसका साथी पुलिस ओफिसर इजगा पर उदास पेटा होता है क्योंकि वो सोच रहा था कि मैं इतना ताकतवर नहीं हूँ अकीला ही उन लोगों से नहीं लड़ सकता मगर इसकी बाद जूद भी वो लड़ाई की हमने की तैयारी करता है उदर चिंग अपने कैप्टन की पास पहुंच जाती है उसे वो डिवाइस और कमपनी की जानकारी दीते हुए कहती है कि पर तो मैंने मुद बड़े कलती की तुम्हें डिवाइस और जनकारी दीकर जिसके बाद हम देखते हैं उसी पुलिस ओफिसर को जो कमपनी की लोगों के सामने पहुंच जाता है हलांकि वो जान दा था कि मैं इस लड़ाई में नहीं जीत पाऊंगा कि बहुत सारे सुल्जर्स उनकी तरफ बढ़ने लगती है जहां चिंग भी आगे बढ़ती है और बार बार गाईब होकर दिल्वार से उन पर वार करकर क्यूने मारती जा रही थी वो उनकी बहुत सारे सिपायों को मारने में कम्याब रहती है मगर इसी बीच एंजला पुलिस ओफिसर को पकर लेती है और चाको से उसके सीनी में कई बार वार कर दीती है जो देकर चिंग को बहुत गुसा आता है इसलिए वो जल्दी से एंजला को मारने के लिए उसकी तरफ बढ़ती है जो बिल्कुल किसी शील्ड जैसी थी जिस बज़े उसी एंजला काफी दोर जाके गिरती है मगर इसी उसी कुछ भी नहीं होता और अब इससे पहली वो और कुछ करके जिंग पर हमला करती है जिंग आई बोकर अच्छानक से उसकी पीछे पहुंच जाती है कि चटके में अपनी चाकुसी उसका गला काड़ दीती है यह सब कुछ कंपनी का हेड मेनेजर और वो सरे बिजनसमेन एक स्क्रीन पर देख रही थी अब उन्हीं हारता हुआ देखकर सारे बिजनसमेन उसी सवाल करनी लगती है एक बिजनसमेन जैसे हेड मेनेजर को बुरा बला कहता है तो वो ठाकर उसे दूर फैंगीता है और पर जान से हिमार डालता है जिसके बाद वो सारे बिजनसमेन को डराता है और दमकाता भी है उदर चिंग अपने पुलिस ओफिसर साथी के सर अपने गोद में रखकर बैटी थी उसी दीकर वो काफी दुकी हो रही थी क्योंकि वो बहुत जखमी था और फिर उसकी हाथों में वो दम तूर दी था है तो देकर चिंग को इतना गुसा जाता है कि वो मेंडियू सा कंपनी की में आफिस में पहुन जाती है जिसकी फोरणी बाद उन दोनों की बीच भी लड़ाई होना शुरू हो जाती है हेड मेनेजर चिंग पर बारी पढ़ रहा था वो उसका गला गोटकर उसे हवा में उठा दीता है और फिर उठाकर दोर भैंकता है अब की बार वो इतनी स्पीड से गाइब हो रही थी के हेड मेनेजर उसे देख भी नहीं पा रहा था और काफी कन्फ्यूस लग रहा था मतलब कि उसे कुछ भी समय नहीं आ रही थी कि हम में क्या करो और पिर अचानक से चिंग उसकी बूट पास आकर उसे ठका मान की दूर पहकती है मगर अभी भी वो हार नहीं मान रहा होता और तुबारा से उठता है काश की बू सारे टुकड़ों को अपने कंट्रोल में करके हमला करने के लिए वो चिंग की तरफ पेज़ता है मगर वो दुबारा से गाइब होकर उसकी सरक्यों पर आती है और चाको से एक सोर दर्वाल करकी उसका के लिए पर खत्म कर दीती है सब कुछ खत्म करने की बाचिंग अपने उस साथी पुरिस ओफिसर की घर जाकर उसे याद कर रही होती है जहां पर तभी अचानक से वो उसके सामने आ जाता है जिससे हमें पता चलता है कि वो अभी भी जिन्दा इसलिए है क्योंकि वो कोई इनसान नहीं बलकि मूटेंट है इनकी उसके पे डियाने को बदल दिया गया है जोनों एक दुसरे को प्यार सी दीखती है और बहुत कुछ थी उनकी इसी खुशी के साथ ही ये कानी इदेरी खत्म हो जाती है